बहु कहां मर गई अंदर से आवाज आई जिन्दा हूं माजी तो फिर मेरी चाय क्यों अभी तक नहीं आई कब से पूजा करके बैठी हूं ला रही हूं माजी बहु चाय के साथ बजिया भी ले आई सास ने कहा तेल का खिला कर मारेगी क्या बहु ने कहा ठीक है माजी ले जाती हूं सास ने कहा रहने दे अब बना दिया है तो खा लेती हूं सास ने भजिया उठाई और कहा कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने बहु माजी मुझे कप्ड़े दोने हैं मैं जाती हूं बहु दर्वाजे के पास छिप कर खड़ी हो गई सास भजिया पर तूट पड़ी और पूरी भजिया खत्म कर दी बहु मुस्कुराई और काम पर लग गई दोपहर के खाने का वक्त हुआ सास ने फिर आवाज लगाई कुछ खाने को मिलेगा बहु ने आवाज नहीं दी सास फिर चिल्लाई भूखे मारोगी क्या बहु आई सामने खिचडी रख दी सास गुस्से से ये क्या है मुझे इसे नहीं खाना ले जाओ बहु ने कहा आपको डॉक्टर ने दिन में खिचडी खाने को कहा है खाना तो पड़ेगा ही सास मू बनाते हुए बोली हाँ तु मेरी मा बन जा बहु फिर मुस्कुराई और चली गई आज इनके घर पूजा थी बहु सुबा चार बजे से उठ गई पहले स्नान किया फिर फूल लाई माला बनाई रसोई साफ की पगवान और भोज बनाया सुबा के दस बज गए अब सास भी उठ चुकी थी बहु अब पंडित जी के साथ भगवान के वस्त्र तयार कर रही थी आज ओफिस की चुट्टी भी थी और उनके पती भी घर पर थे पूजा शुरू हुई सास चिलाती हुई बोली बहु ये नहीं है बहु वो नहीं है बहु दोड़ी दोड़ी आती और सब करती अब दो पहर के तीन बज गए थे आरती की तयारी चल रही थी पंडित जी ने सब को आरती के लिए बुलाया और सब के हाथों में थाली दी जैसे ही बहु ने थाली पकड़ी थाली हाथों से गिर पड़ी शायद भोजन बनाते हुए बहु के हाथों में तेल लगा था जिसे वो पोचना भूल गई थी सारे लोग तरह तरह की बाते करने लगे कैसी बहु है कुछ नहीं आता एक काम भी ठीक से नहीं कर सकती ना जाने कैसी बहु उठा लाए एक आरती की थाली भी संभाल नहीं सकी उसके पती भी गुसा हो गए पर सास चुप रही कुछ नहीं कहा बस यहीं बोल के छोड़ दिया सीख रही है सब सीख जाएगी दीरे दीरे अब सबको खाना परोसा जाने लगा बहु दोड़ दोड़ के खाना देती फिर पानी लाती करीब सतर असी लोग हो गए थे इधर दो नौकर और बहु अकेली फिर भी वहां सारा काम बहुत ही अच्छे तरीके से कर रही थी अब उसकी सास और कुछ आसपडोस के लोग खाने पर बैठे बहु ने खाना परोसना शुरू किया सबको खाना दे दिया गया जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या एक काम ठीक से नहीं करती पता नहीं मेरे बाद कैसे ये घर संभालेगी आसपडोस वालों को तो जानते ही होना साहब वो बस पहाना ढूंते हैं नुक्स निकालने का फिर वो सब शुरू हो गए ऐसा खाना है ऐसी बहु है ये वो वगेरा वगेरा दिन का खाना हो चुका था अब बहु बरतन साफ करने नौक्रों के साथ लग गई रात में जगराता का कारिक्रम रखा गया था बहु भी एक दो गीत गाने के लिए स्टेज पर चड़ी सास जोर से चिल्लाई मेरी नाक मत कटा देना गाना नहीं आता तो मत गा वापस आजा बहु मुस्कुराई और गाने लगी सब ने उसके गाने की तारीफ की पर सास मुफ लाते हुए बोली इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में तुझे तो कुछ भी नहीं आता बहु मुस्कुराई और चले गई अब रात का खाना खिलाया जा रहा था उसके पती के ओफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक करने लगे उसका पती चिलाता थोड़ा बर्फ ले आओ तो सास चिलाती यहाँ दाल नहीं है फिर चिलाता कोल ड्रिंक नहीं है पापड ले आओ इधर उधर आखिर में उसके पती की शराब गिर पड़ी उसके एक दोस्त पर और वो तर तूट गई पती गुस्से में दो जापड अपनी पतनी को लगाते हुए कहता है जाहिल कहीं की देख कर नहीं कर सकती तुझे इतना भी काम नहीं आता सारे लोग देखने लगे उसकी पतनी रोते हुए कमरे की तरफ दोड़ी फिर उसके दोस्तों ने कहा क्या यार पूरा मूड खराब कर दिया यहां नहीं पलाया होता हम कहीं और पार्टी कर लेते कैसी अनपड गमार बीबी ला रखी है तुने उसे तो महमानों की इज़्जत और काम करना तक नहीं आता तुमने तो हमारी बेज़्जती कर दी अब आस पडोस की औरतों को और बहाना मिल गया था वो कहने लगी देखो क्या कर दिया तुम्हारी बहु ने कोई काम की नहीं है मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दूसरी शादी करा दो छुटकारा पाओ इस गमार से सास उठी और अपने बेटे के पास जाकर उसे थपड मारा और कहा अरे नालायक तुने मेरी बहु को मारा तेरी हिम्मत कैसे हुई तेरी ठांग तोड़ दूँगी उसके बेटे के दोस्त कुछ कहने ही वाले थे उसकी मा ने घूरते हुए कहा चुप बिल्कुल चुप यहां दारू पीने आये हो जबकि पता है आज पूजा है और तुम्हें पार्टी करनी है कैसे संसकार दिये है तुम्हारे माता पिता ने और किसने मेरी बहु को जाहिल बोला जरा इधर आओ चपल से मारूंगी अगर मेरी बहु को किसी ने अपशब्द भी कहा तो अरे पापी तुने उस लड़की को बस इसलिए मारा कि तेरी शराब तूट गई वो बच्ची सुभा चार बजे से उठी है घर का सारा काम कर रही है ना सुभा से नाश्ता किया ना दिन का खाना खाया फिर भी हसते हुए सबकी बाते सुनते हुए ताने सुनते हुए घर के कामों में लगी रही तेरे यार दोस्तों को वो अच्छी नहीं लगी जूते से मारूंगी तेरे दोस्तों को जो कभी उन्होंने ऐसा कहा उसके यार दोस्त चुपके से खिसक लिए अब सास बहु के कमरे में गई और बहु का हाथ पकड़ कर बाहर लाई सब के सामने कहने लगी किसने कहा था अपनी बहु को घर से निकाल के दूसरी बहु ले आना जरा सामने आओ कोई सामने नहीं आया फिर सास ने कहा तुम जानते ही क्या हो इस लड़की के बारे में ये मेरी मा भी है बेटी भी मा इसलिए मुझे गलत काम करने पर डाटती है और बेटी इसलिए कभी कभी मेरे दिल की भावनाएं समझ जाती है मेरी राद दिन सेवा करती है मेरे हजार ताने सुनती है पर एक शब्द भी गलत नहीं कहती ना सामने ना पीट पीछे और तुम कहते हो दूसरी बहु ले आऊं याद है ना चुटकी की दादी अपनी बहु की करतूद सास ने गुसे से पडोस की महिला को कहा अभी पिछले हफते ही तुम्हें मिया वीवी भूखे चोड़ गूमने चले गए थे मेरी बहु ने साथ दिनों तक तुमारे घर पर खाना पानी यहां तक की तुमारे पैर दबाने जाती थी और तुम इसे जाहिल बोलती हो जाहिल तो तुम सब हो जो कोईले और हीरे में फर्क नहीं जानते अगर आइंदा मेरी बहु के बारे में किसी ने एक लवज भी बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा क्यूंकि ये मेरी बहु नहीं मेरी बेटी है बहु सिस्किया लेते हुए फिर कमरे में चली गई सास ने एक प्लेट उठाई और भोजन परुसा और बहु के कमरे में खुद ले गई सास को भोजन लाते देख तो बहु ने कहा अरे माजी आप क्या कर रही हो मैं खुद ले लेती सास ने प्यार से ताना मारते हुए कहा डर मत इसमें जहर नहीं है मार नहीं डालूंगी तुझे तुझे नई सास चाहिए होगी पर मुझे अभी भी तु ही मेरे घर की बहु चाहिए बहु ने अपनी सास को रोते हुए गले लगा लिया सास भी रो दी पहली बार और कहा चल खाना खा ले फिर मजाक करते हुए कहा फिर मेरे पैर दबाने चले आना और ये ख्याल में मतलाना किसास पैर बोलती है तो किसी दिन मैं इसका गला दबा दूँगी क्यूंकि कभी मैं भी यही सोचती थी दोनों खूब हसने लगती है कुछ रिष्टे बहुत मीठे होते हैं बस बाते कड़वी होती है ऐसी ही और भी कहानिया सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद